अक्सर हम लोगों की बहादुरी के किस्से सुनते ही रहते हैं, लेकिन अगर कोई आपसे कहे कि एक चूहा इतना दिलेर था कि उसकी हिम्मत का लोहा पूरी दुनिया मानती थी, यकीनन ये बात सुनकर आपको हैरानी होगी, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है। एक चूहे ने ऐसे कारनामे किए थे जिसके लिए उसे बकायदा सम्मानित भी किया गया था। आमतौर पर बम स्निफिंग के लिए कुत्तों को रखा जाता है क्योंकि उनके सूंघने की शक्ति बहुत तेज़ होती है और जब उन्हें कहीं कुछ गलत लगता है तो वो भौंक कर आपको बता भी पाते हैं कि यहाँ कुछ गड़बड़ी है और लोग उसके भौंकने से समझ भी जाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा था एक बम स्निफिंग करियर में एक चूहा भी हो सकता है? भले ही आपको ये जानकर हैरानी हो, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है। इस चूहे का नाम मागवा है। ये एक अफ्रीकी नस्ल का चूहा है जिसे दुनिया भर में एक हीरो के रूप में पहचाना जाता है। एक जानकारी के मुताबिक मागवा ने अपने पाँच साल के बम स्निफिंग करियर में हजारों लोगों की जान बचाई थी। मागवा ने दक्षिण पूर्व एशियाई देश कंबोडिया में बारूदी सुरंगों का पता लगाने में बड़ी अहम भूमिका निभाई। मागवा को इस तरह से ट्रेनिंग दी गई थी कि वो बारूद की पहचान कर अपनों को खतरे के बारे में बता सके। उसने ड्यूटी के दौरान 71 लैंडमाइंस और 38 जिंदा विस्फोटों का पता लगाकर हजारों लोगों की जिंदगी बचाई। मागवा को उसके शानदार काम के लिए ब्रिटिश चैरिटी द्वारा मेडल से सम्मानित किया गया था। यहाँ तक कि ब्रिटिश चैरिटी का जानवरों के लिए शीर्ष पुरस्कार, जो कि खास तौर पर कुत्तों को ही मिलता था, वो मागवा ने अपने नाम किया था। आपको बता दें, बेल्जियम की एक गैर लाभकारी संस्था APOPO चूहों को विस्फोटों के भीतर केमिकल कंपाउंड का पता लगाने की ट्रेनिंग देती है। मागवा को साल 2016 में कंबोडिया लाया गया था, तब वो सिर्फ दो साल का था। बेल्जियम की गैर लाभकारी संस्था APOPO ने मागवा को ट्रेनिंग दी थी। मागवा ने करीब एक दशमलव चार लाख स्क्वायर मीटर से अधिक की ज़मीन की पड़ताल की थी, जो कि करीब 20 फुटबॉल मैदानों के बराबर है। जाहिर सी बात है कि जिस चूहे की उपलब्धि इतनी बड़ी हो उसकी तारीफ तो बनती है, लेकिन अब आठ साल के बहादुर चूहे मागवा का निधन हो गया है। मागवा को पूरी दुनिया उसकी बहादुरी के लिए याद करती है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी? क्या ये जानकर आप हैरान हो गए कि एक बम स्निफिंग करियर में एक चूहा भी हो सकता है? तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।